Hello all, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। इस ठंड में आप अपनी पढ़ाई पर पूरा ध्यान लगा रहे होंगे। दोस्तों, मैं ये जानता हूं कि आप लोगों ने पक्का यूनियन बजट एक बार देख लिया होगा, उसकी समरी आपने पक्का नोट डाउन कर ली होगी, लेकिन अब एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कुछ बातें पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर इस सेशन में मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको इस बार के बजट से, यूनियन बजट से जो टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट स्कीम है उनको कवर करवाऊं और आपको बताऊं कि आपको एग्जामिनेशन में इन स्कीम्स के जो रिलेटेड है कौन कौन सी बातें पता होनी चाहिए। ठीक है, ये स्कीम्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आप लोगों ने अगर HP NT का या फिर HPAS का या फिर HP Allied का अगर पुराना पेपर देखा होगा तो स्कीम्स के ऊपर बहुत क्वेश्चन आते हैं और काफ़ी अच्छे क्वेश्चन भी आते हैं। तो आपको पहली बात तो स्कीम की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए और दूसरी बात आपको पता होना चाहिए कि उसके बेसिक फीचर्स क्या हैं, उससे रिलेटेड एस्पेक्ट्स क्या हैं। तो वन बाय वन सारी स्कीम्स कवर करते हैं। Ten most important scheme of union budget 2022-23 के लेक्चर के साथ हम शुरुआत करते हैं। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल ज्वाइन नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है, तो please join our YouTube channel and also join our Telegram channel. Telegram channel का जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए, इस बार के बजट में हम क्रिटिकल एनालिसिस नहीं करने वाले हैं, क्योंकि बजट किसी को पसंद आता है, किसी को पसंद नहीं आता है, सब्जेक्टिव जजमेंट होती है। लेकिन हमारे लिए एज एन एस्पिरेंट सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि इस बजट में एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हमें क्या दिया गया है, क्या इसमें कोई नया इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है, क्या Himachal Pradesh के लिए कोई स्पेशल घोषणा करी गई है, क्या कोई स्पेशल स्कीम लॉन्च करी गई है। तो जो भी स्कीम इस बजट में मेंशन है उनमें से दस most important scheme for the examination हम कवर करेंगे। देखिए, इस बार के बजट में जो दस मोस्ट इंपॉर्टेंट स्कीम है वो कौन कौन सी है। PM Gati Shakti one of the most important, और इसको एक पिलर भी माना गया है हमारी डेवलपमेंट का। निर्मला सीतारमन जी ने बोला भी है कि हम अमृत काल में हैं, जो इंडिपेंडेंस की जो सौ वर्ष गांठ होने वाली है दो हज़ार सैंतालीस में, उस 25 ईयर के पीरियड में हम पहुंच चुके हैं, दो हज़ार बाईस से लेकर दो हज़ार सैंतालीस वाले। ठीक है, तो यहाँ पर हम कहीं ना कहीं अपने इंफ्रास्ट्रक्चर, अपनी कनेक्टिविटी पर बहुत ध्यान देने वाले हैं। तो पीएम गति शक्ति योजना को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है इस बार के बजट में। सेकंड स्कीम क्या है, प्रोडक्टिविटी लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। और दोस्तों, इस स्कीम की इंपॉर्टेंस क्या है, निर्मला सीतारमन जी ने बोला है कि चौदह सेक्टर में हमने ये स्कीम अप्लाई करी है और लगभग पचास लाख रोजगार इस पूरी इंसेंटिव से हमें देखने मिलने वाले हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट स्कीम है emergency credit line guarantee scheme. Corona pandemic के टाइम पर बहुत सारे लोगों के रोजगार चले गए, एमएसएमई के पास पैसा नहीं था अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए, तो उनको उस टाइम पर, इमरजेंसी के टाइम पर क्रेडिट गारंटी देने के लिए स्कीम पूरी लॉन्च करी गई। उसके बाद है पीएम ई विद्या।
ऑनलाइन एजुकेशन, डिजिटल एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए, लॉकडाउन में बच्चों की पढ़ाई हैम्पर ना हो उसके लिए इस पूरी स्कीम को लॉन्च किया गया, ठीक है। और बजट में इसका स्पेशल मेंशन है। उसके बाद आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन, आप लोगों को पता है कि 2017 में नेशनल हेल्थ मिशन आपका आया, उसमें आयुष्मान भारत कंपोनेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद एक health ID card, nation wide health ID card बनाने के लिए इस आयुष्मान डिजिटल भारत मिशन को लॉन्च किया गया। उसके बाद पीएम डिवाइन, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट एरिया हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है, कहीं ना कहीं north east area as compare to another part of the country इतना डेवलप नहीं है अगर हम बाकी पार्ट से कंपेयर करें तो। उसको डेवलप करने के लिए, वहां पर कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए, वहां के जो राज्य हैं, जो लोग हैं, उनके लिए नई अपॉर्चुनिटी क्रिएट करने के लिए पीएम डिवाइन को लॉन्च किया गया है। उसके बाद है रैंप प्रोग्राम, एक नया प्रोग्राम है जहां पर जो हमारी एमएसएमई इंडस्ट्री है, जिनको बैकबोन माना जाता है इंडियन इकोनॉमी की, उनको रीडेवलप करने के लिए, उनको री एनर्जाइज करने के लिए इस पूरे प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है। Then mission Shakti, mission Vatsalya and Poshan 2.0, ये तीन मिशन हमारे जो वुमेन एंड चाइल्ड, जो हमारे देश की एक बहुत ही कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ पॉपुलेशन है लेकिन वनरेबल पॉपुलेशन है, उनको ध्यान में रख के बताए गए हैं। तो यहाँ पर हम कोशिश करेंगे कि इन 10 स्कीम्स के बारे में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, देखिए किसी भी स्कीम के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको पता होने चाहिए, उन्हीं पॉइंट्स पर एग्जामिनर आपसे खेलता है, एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करता है। तो अगर ये 5 पॉइंट आपके दिमाग में हैं किसी भी स्कीम के रिगार्डिंग, तो आप एग्जामिनर से मार खाने वाले नहीं हैं, आप क्वेश्चन में गलती करने वाले नहीं हैं। आप नोट भी करिएगा ये। देखिए पहला पॉइंट क्या है कि आपको उस स्कीम की मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट पता होनी चाहिए, कौन सी मिनिस्ट्री ने वो स्कीम लॉन्च करी है, कौन सा डिपार्टमेंट उस स्कीम को इंप्लीमेंट करने वाला है, ठीक है, ये बहुत जरूरी है। उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि इस स्कीम का टाइम पीरियड क्या है, कब तक के लिए स्कीम लॉन्च करी गई है, क्या ये हमेशा के लिए है या फिर इसमें कोई टाइम बाउंड टारगेट रखा गया है कि 2024-25 तक हमें ये अचीव करना है या 2030 तक हमें ये अचीव करना है। वो टाइम पीरियड आपको पक्का पता होना चाहिए, क्योंकि जो ये फैक्चुअल बातें होती है ना, वहां पर एग्जामिनर आपसे गलती पक्का करवाने की कोशिश करता है, ठीक है। देन फंडिंग, यहाँ पर पैसा कहाँ से आ रहा है, बजट में कुछ एलोकेशन करी गई है, क्या वर्ल्ड बैंक से कुछ पैसा ले रहे हैं, या फिर ये आपकी जो स्कीम है इसके लिए कोई और बैंक जो है वो आपका एक ट्रेडिंग पार्टनर या फंडिंग पार्टनर बना हुआ है, ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद बेनिफिशियरी कौन है, किसको टारगेट में ध्यान रख के, किसको एक फायदा पहुंचाने के लिए इस स्कीम को लॉन्च किया गया, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार एग्जामिनर पूछता है आपसे कि बीपीएल फैमिलीज को टारगेट किया गया है, एससी एसटी फैमिली को टारगेट किया गया है, किसको टारगेट किया गया है, तो आपको पता होना चाहिए कि किसको ध्यान में रख के, किसकी नीड को ध्यान में रख के इस पूरी स्कीम को लॉन्च किया गया है। Last but not the least, आपको aims and objective of that particular programme पता होने चाहिए, ठीक है।
हिमाचल में कहीं ना कहीं सबसे इंपॉर्टेंट है मिनिस्ट्री एंड डिपार्टमेंट। और एक और चीज जो हमने नोट करी है among the previous year questions वो ये है कि आपसे टर्म दे देंगे कि for example mission Shakti was recently seen in news, ये किससे रिलेट करती है। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए आपको स्कीम की अगर ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग भी है, एक जनरल नॉलेज भी है, तो भी आप वो क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो अब वन बाय वन इन स्कीम्स को कवर करते हैं। आप लोगों ने पहले पढ़ी भी होंगी, लेकिन मेरा काम है आपको रिवाइज कराना, पेपर के लिए प्रिपेयर करना। ठीक है, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है पीएम गति शक्ति स्कीम, जिसको national master plan for multi modal connectivity या फिर national master plan for world class modern infrastructure हम कहें तो गलत नहीं होगा। कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो एक जो इकोनॉमी है उसकी ग्रोथ में, उसकी डेवलपमेंट में कहीं ना कहीं हमें इंफ्रास्ट्रक्चर का या जो ट्रांसपोर्ट है उसका बहुत बड़ा रोल देखने को मिलता है। आपने यहाँ से Himachal Pradesh से सेब पहुँचाने हैं राजस्थान, जयपुर, तो अगर ट्रांसपोर्ट लेवल पुअर है, अगर कनेक्टिविटी पुअर है, तो आपका जो सेब है उसकी जयपुर में वैल्यू उतनी ज़्यादा आपको नहीं मिल पाएगी जितनी मिलनी चाहिए थी। ठीक है, तो कनेक्टिविटी इशू बहुत ज़्यादा है इंडिया में। कहीं ना कहीं रोड जो नेटवर्क है, रेलवे नेटवर्क जो है, इनके बीच में कनेक्टिविटी पुअर है और मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी जिसको हम चाहते हैं कि एक आदमी के डोर तक, एक आदमी के घर तक सामान पहुंच जाए फ्रॉम द इंडस्ट्री, वो हम नहीं प्रोवाइड कर पा रहे हैं। अगर आप यूएसए में देखें तो वहां पर कुछ एरियाज ऐसे हैं जहां पर रिवर एक ट्रांसपोर्ट लेवल का काम कर रही है, वहां पर जो वाटरवेज हैं वो ज़्यादा डेवलप हैं। कुछ एरियाज ऐसे हैं जहां पर रोड नेटवर्क बहुत डेवलप है और कुछ एरियाज ऐसे हैं जहां पर रेल कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है और उनको भी आपस में लिंक किया गया है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें कि किसी पर्टिकुलर एरिया में ट्रेन पहुंची, वहां से एक इतना शानदार रोड बना हुआ है कि जो एक आदमी के घर तक आपका सामान पहुंचा देगा। तो ये जो इंटर ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर जो है या कनेक्टिविटी जो है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो हमारे देश में पीएम गति शक्ति इनिशिएटिव को इसलिए लॉन्च किया गया है कि जो डिफरेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको डेवलप किया जाए और जो डिफरेंट मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट हैं इनके बीच में कनेक्टिविटी को बढ़ाया जाए। ठीक है, तो यहां पर जो सेवन इंजन है उनको आइडेंटिफाई किया गया है। कौन कौन से सेवन इंजन है? पहला है रोड, रोड को डेवलप करना है। दूसरा है रेलवे, एयरपोर्ट, तीनों मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन उभरता हुआ मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन जिसके ऊपर खास फोकस है हमारी गवर्नमेंट का, वो है पोर्ट, नेशनल वाटरवेज। ठीक है, उसके बाद मास ट्रांसपोर्ट, मास ट्रांसपोर्ट मतलब जहां पर हम बल्क ट्रांसपोर्ट करते हैं, then waterways again and logistic infrastructure. ये पोर्ट्स आपके जो कोस्टल आपका एरिया है जो इंडिया वाला, या फिर हम इसको बात करें कि जहां से हम बाहर दूसरी कंट्री से ट्रेड करते हैं उनको डेवलप करने की बात कर रहे हैं। तो इन सात एरियाज पे पीएम गति शक्ति इनिशिएटिव काम करने वाला है। आपसे कैसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि आपको चार एरिया दे दिए, आपको बोला कि consider the following, consider the following role, red, rail, road, port और एक और चौथा दे दिया, और इनमें से कौन सा पीएम गति शक्ति का मेन इंजन है, और वहां पर आपको पता होना चाहिए कि सात इंजन कौन से हैं, तभी आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। उसके बाद यहां पर एक पर्टिकुलर मिनिस्ट्री नहीं है, यहां पर सोलह इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड मिनिस्ट्रीज को इंक्लूड करके इस स्कीम को लॉन्च किया गया है। तो कोई एक सिंगल डेडिकेटेड मिनिस्ट्री यहां पर आपको देखने को नहीं मिलेगी। टारगेट क्या है कि 2024 25 तक हम एक डेडिकेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर लें। और अगर इस बार के बजट की बात करें तो यहां पर बोला गया है कि लगभग पच्चीस हजार किलोमीटर के नेशनल हाईवे बनाने हैं अगले एक साल में। उसके साथ साथ हमें एक लॉजिस्टिक इंटरफेस प्लेटफॉर्म डेवलप करना पड़ेगा। दोस्तों लॉजिस्टिक वर्ड का मतलब समझते हैं? आपने अपने एरिया में एक पर्टिकुलर चीज उगाई, फॉर एग्जांपल आपने बासमती राइस उगाए, अब आपको उसको ट्रांसपोर्ट करना है दिल्ली की मार्केट में, तो वो जो बीच का इंटरमीडिएट है, पूरा ट्रांसपोर्ट वाला जो प्रोसेस है, जहां पर आप एक वेयर हाउस में अपना सामान रखेंगे, फिर वहां से एक ट्रक आपका दिल्ली जाएगा, दिल्ली में जाके वो वेयर हाउस में आपका स्टोर होगा, ये सारा लॉजिस्टिक का पार्ट आ जाता है। तो अगर आपके पास लॉजिस्टिक सिस्टम पुअर हैं तो कहीं ना कहीं आप अपने अच्छे सामान को भी ध्यान से नहीं रख पाओगे, वहां पर बहुत सारी वेस्टेज होगी। ठीक है, तो यूनिफाइड लॉजिस्टिक इंटरफेस बनाना बहुत जरूरी है, जहां पर आपको पहले तो ये पता हो कि आपका सामान मूव कैसे कर रहा है, उसका ट्रैकिंग आप कर पाएं, और दूसरी बात कि सामान को ले जाने के लिए जो प्रॉपर सिस्टम आपको चाहिए वही सिस्टम हो। फॉर एग्जाम्पल अगर हमने मान लो किसी पर्टिकुलर एरिया से हमें मीट भेजना है कहीं दूर, तो मीट आपको पता है कि एक ऐसी आइटम है जो बहुत जल्दी पेरिश हो जाती है, खराब हो जाती है, तो उसके लिए आपके पास पूरी एसी वैन होनी चाहिए, एक पूरा सिस्टम होना चाहिए, तो वो लॉजिस्टिक है। अगर वो पुअर है तो आपका जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है अकेला कुछ नहीं कर सकता, उसके अलावा आपकी जो वेस्टेज है, जो आपकी अर्निंग है, वो लो होनी शुरू हो जाएंगी। ठीक है, तो यहाँ पर वन स्टेशन वन प्रोडक्ट, जो भी स्टेशन है उसका एक पर्टिकुलर आइडेंटिटी होना चाहिए। और एक और बात कि integration of postal and railway network, इसको बहुत इंपॉर्टेंट माना गया है। ओपन सोर्स मोबिलिटी स्टैक, कि आपके पास जो मोबिलिटी है उसको इंप्रूव करने के लिए, उनके बीच में एक इंटरकनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए कहीं ना कहीं एक हमें प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहां पर हम चेक कर पाए कि अगर हमें यहां से यहाँ सामान भेजना है तो हम कौन कौन से ट्रांसपोर्ट मोड को यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपकी बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है। उसके बाद सेकंड स्कीम है हमारी प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। देखिए होता क्या है कि अगर आप किसी को मोटिवेट करना चाहते हो, किसी कंपनी को मोटिवेट करना चाहते हो कि तो भाई बहुत अच्छा सामान प्रोड्यूस कर, मैं तुझे फायदा देने वाला हूं, और कहीं ना कहीं आप लिंक कर देते हो कि जितनी ज्यादा तेरी सेल इंक्रीज होगी उतना ज्यादा तुझे इंसेंटिव मिलने वाला है। तो उसकी प्रोडक्शन से, उसकी जो प्रोडक्शन की आउटपुट है उससे आपने उसके इंसेंटिव को लिंक कर दिया। फॉर एग्जाम्पल आप कहते हैं ना कि अगर तेरे अस्सी परसेंट मार्क्स आए तो तुझे मैं दो चॉकलेट दूंगा, अगर तेरे पिचासी परसेंट मार्क्स आए तुझे मैं तीन चॉकलेट दूंगा, और अगर तेरे नब्बे परसेंट मार्क्स आए तो मैं तुझे एक साइकिल गिफ्ट करूंगा। तो आपने उसके जो आउटपुट है उससे आपने उसके इंसेंटिव्स को लिंक कर दिया। तो सेम काम हमारी गवर्नमेंट इंडस्ट्री के साथ कर रही है। ठीक है, कि अगर आपने अपनी आउटपुट सेल्स को इतना इंक्रीज किया तो हम आपको इतना इंसेंटिव देंगे, अगर आपने इतना इंक्रीज किया तो हम आपको इतना इंसेंटिव देंगे। तो इंसेंटिव और प्रोडक्शन को लिंक किया गया है, तभी स्कीम का नाम है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। ठीक है, और चौदह सेक्टर ऐसे हैं जहां पर इनको इंप्लीमेंट किया जाएगा या किया गया है, और लगभग साठ लाख, सॉरी मैंने पहले पचास लाख बोला, लगभग 60 लाख नई जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट करी जाएंगी। ठीक है, यहां पर प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव का मतलब क्या है कि एक रिबेट जो दी जाती है प्रोड्यूसर को उसको हम कहते हैं प्रोडक्शन लिंक्ड। और रिबेट का मतलब क्या है कि आप जो उसकी आ, सेल है उसका सर्टेन जो परसेंटेज है उसके हिसाब से उसको इंसेंटिव दे रहे हैं। फॉर एग्जांपल आपने बोला कि अगर आप नॉर्मल सेल कर रहे हैं तो आपके ऊपर जो टैक्स है नॉर्मल सेल में आपके ऊपर जो टैक्स है वो तीस परसेंट लगेगा, ठीक है, आपकी अर्निंग के हिसाब से। अब आपने बोला कि अगर भाई तू अपनी सेल जो है वो इतने परसेंट बढ़ा लेता है, अभी तू एक साल में 500 कार बना रहा है, ठीक है, 500 कार बना रहा है और तेरा जो टैक्स लगेगा वो 30 परसेंट लगेगा। लेकिन अगर तू एक साल बाद अपने सिस्टम में चेंज करके 800 कार बनाना शुरू कर देता तो मैं तेरा ये टैक्स कम करके 20 परसेंट कर दूंगा, और अगर तू 1000 कार बनाएगा तो मैं तेरा ये टैक्स कम करके 10 परसेंट कर दूंगा। तो आप उसको मोटिवेट कर रहे हो कि तू प्रोड्यूस कर, और अगर तू प्रोड्यूस करेगा तो जो तेरे पे टैक्स लग रहा है उसमें मैं आपको रिबेट दे रहा हूं, उसमें मैं आपको फायदा दे रहा हूं। तो ये एक बहुत ही अच्छी स्कीम थी दोस्तों। आप लॉजिक देखिए ना कि अगर आप किसी को बोलो कि तेरी ये अर्निंग है, इसमें से मैं इतना प्रॉफिट जो तेरा हो रहा है उसमें से इतना पैसा ले जाऊंगा, और आप बोलो कि अगर तू और प्रॉफिट करेगा तो मैं तेरा थोड़ा कम पैसा लूंगा और थोड़ा कम लूंगा, तो कहीं ना कहीं मोटिवेट होता है। ठीक है, तो यहां पर जो स्कीम है आउटकम बेस्ड है, इसका मतलब जो प्रोड्यूस हुआ है उसके बेसिस पर आपको रिबेट दिया जाएगा। ठीक है, इंक्रीमेंटल प्रोडक्शन कि आपका जो एक्चुअल प्रोडक्शन हो रहा था उसमें आपने कितने परसेंट इंक्रीज किया है उसके बेसिस पर आपको रिबेट मिलेगा। ठीक है, और यहां पर कहीं ना कहीं जो स्कीम है वो फोकस करती है size and scale of particular industry, कि वहां पर स्कोप भी है ग्रोथ का। अब अगर आप मान लो एक ऐसे एक ऐसी कंपनी को बोले कि जहां पर स्कोप ही नहीं है ग्रोथ करने का, तो वो बेचारी कितनी इंक्रीज कर लेगी, तो कहीं ना कहीं आप उसको फंसा रहे हैं। तो ऐसे एरियाज में आपको मोटिवेशन देनी है, जैसे टेक्सटाइल सेक्टर है, ठीक है, जैसे हैंडलूम सेक्टर है, वहां पर मोटिवेशन दीजिए क्योंकि वहां पर बहुत स्कोप है। इंडिया एक बहुत बड़ी मार्केट है, आप कुछ भी बनाएंगे इंडिया में पक्का पक्का यूज हो जाएगा, और खासकर टेक्सटाइल और हैंडलूम तो बिल्कुल ही यूज हो जाएगा। तो ऐसी इंडस्ट्रीज को चूज किया गया है, लगभग चौदह सेक्टर ऐसे हैं जहां पर हम मोटिवेट कर रहे हैं कंपनीज को। अगली स्कीम की बात करते हैं, emergency credit line guarantee scheme. देखिए, आप लोगों को पता है कि कोरोना जब 2019 में आया था उस टाइम पर पूर्ण लॉकडाउन लगा था, संपूर्ण लॉकडाउन लगा था और पूरी जो इंडस्ट्री है वो ठप हो गई थी। और उस टाइम पर एमएसएमईज के पास पैसा नहीं था, जो छोटे और लघु उद्योग थे उनके पास पैसा नहीं था इन्वेस्ट करने के लिए, ना ही लोगों को सैलरी देने के लिए। तो कहीं ना कहीं लिक्विडिटी द्वारा से सिस्टम में लेकर आने के लिए, सिस्टम में कहीं ना कहीं पैसा इन्फ्यूज करने के लिए गवर्नमेंट ने एक स्कीम लॉन्च करी, emergency line emergency credit line guarantee scheme. यहां पर जो लोग, सॉरी इसका इसको आप हटा देना, इसका नहीं है, क्रेडिट जो लोग ऑलरेडी पैसा मार्केट से ले रखा था उनको बोला गया कि आप और पैसा ले सकते हैं, कुछ बैंक से पैसा ले सकते हैं, आपको इसके लिए एग्जिस्टिंग जो कोलेटरल है उसको नया रिन्यू करने की जरूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आपने एक बैंक से मान लो 10 लाख रुपए ले रखा था, आप उसका लॉन्च ईएमआई चुका रहे थे और आपके पास अब बिल्कुल पैसा नहीं है नया इन्वेस्ट करने के लिए इन दी कंपनी, तो आपको बैंक लोन देगा इस पर्टिकुलर टाइम पर, और उसके पीछे गारंटी क्या होगी कि आप पैसा वापस करेंगे या नहीं करेंगे, तो वहां पर गवर्नमेंट ने बोला कि हम गारंटी देंगे आपको, ठीक है। तो यहां पर scheme will extended to cover the next fiscal को गवर्नमेंट ने बोला कि इस बार जो स्कीम थी 2019 में 20 में लॉन्च करी 2021 तक के लिए। अब इन्होंने बोला कि 2022 में हम दोबारा से इसको रिन्यू कर रहे हैं और 2023 तक ये स्कीम चलेगी, ठीक है। Under emergency credit line guarantee scheme, यहाँ पर जो कंपनी है जिनमें लिक्विडिटी क्रंच हो, जिनके पास पैसा ही नहीं था कोविड नाइनटीन के बाद इन्वेस्ट करने के लिए, उनको एडिशनल लोन प्रोवाइड किया गया without asking for extra collateral. उनसे नया कोलेटरल नहीं मांगा गया। कोलेटरल का मतलब आप समझते हैं, आई होप आप समझते होंगे। फॉर एग्जाम्पल आप किसी से पैसा लेने जाते हैं तो कहता है कि इसके पीछे तू मुझे बता क्या गिरवी रख रहा है। कोलेटरल बेसिकली गिरवी, कि आपने देखा होगा ना पुराने जमाने में मनी मनी लेंडर वगैरह होते थे कि साहब मुझे सौ रुपये दे दो, तो कहता है कि तू अपनी गाय गिरवी रख के जा। तो कोलेटरल होता है बेसिकली। बैंक भी आपसे कोलेटरल मांगते हैं, कुछ प्रॉपर्टी के कागजात वगैरह वो रखते हैं अपने पास। तो अब बोला गया कि आप लोन ले सकते हैं एडिशनल, लेकिन कोई कोलेटरल आपको नहीं देना है, ठीक है। और यहाँ पर कहीं ना कहीं जो फुली गारंटी थी वो गवर्नमेंट दे रही थी कि अगर मान लो बैंक जो लोन दे रहा है उसका पैसा वापस नहीं आता है तो बैंक का तो नुकसान हो जाएगा, तो गवर्नमेंट ने बोला कि तू पैसा दे दे, तेरा नुकसान हम संभाल लेंगे। तो एक स्पेशल एक कंपनी एक्ट के अंदर 2013 के अंदर एक स्पेशल कंपनी बनाई गई, national credit guarantee trustee company limited, जिसको बोला गया है कि तू इस पूरी स्कीम को इंप्लीमेंट कर। याद रखिएगा कि ये जो कंपनी है national credit guarantee trustee company limited, ये wholly owned by the government of India है, पूरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है और ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर आती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं Ayushman Bharat digital mission scheme की। देखिए इस स्कीम में क्या है बेसिकली कि जो Ayushman Bharat national health mission या फिर हम उसको बोले पीएम जन आरोग्य योजना, जैसे बहुत सारे नाम है उसके, अगर उस स्कीम की बात करें तो उसको डिजिटाइज करने के लिए उसमें कहीं ना कहीं एक नेशनल आइडेंटिटी कार्ड बनाने के लिए इस स्कीम को लॉन्च किया गया है। तो यहां पर अगर आप ये देखें तो आयुष्मान भारत मिशन के तीन मेजर फ्रेमवर्क हैं। पहला तो आपने एक टेक्नोलॉजी और प्रोडक्ट टेस्टिंग करनी है, ये सैंडबॉक्स है बेसिकली, इसका ही एक सब कंपोनेंट है जहां पर हम नए टूल लेकर आएंगे कि हम कैसे हेल्थ जो एस्पेक्ट है उनको इंटीग्रेट कर सकते हैं। आप मान लो अभी कांगड़ा के किसी हॉस्पिटल से दवाई ले रहे हैं, कल मान लो आप कहीं और चले गए, मंडी चले गए, वहां से आपने दवाई ली, तो आपका जो डाटा है वो मूव करता रहे। ऐसा ना हो कि वहां पर वो आपसे पूरे द्वारा आपकी हिस्ट्री मांग रहा है कि कांगड़ा में आपने किस चीज़ का इलाज करवाया था। आपका एक डिजिटल कार्ड बना हो, जैसे ही कार्ड की इंफॉर्मेशन डालें आपका पूरा जो हेल्थ बैकग्राउंड है वो आ जाए। ऐसा एक कार्ड बनाने के लिए जो सिस्टम है आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन, उसको लॉन्च किया गया है।
It will aims to provide digital health ID for all Indian citizen to help hospital, insurance firms and citizen access health record electronically when required. जो आपके हेल्थ रिकॉर्ड हैं उनको जब आपको जरूरत है आप इस आईडी कार्ड से यूज करके उनको एक्सेस कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं। ठीक है, उसके साथ साथ ये फ्री ऑफ कॉस्ट है लेकिन वॉलंटरी है, जरूरी नहीं कि आपको अपना आईडी कार्ड बनवाना ही पड़ेगा। ठीक है, कई बार क्या होता है ना कि आप बोलते हैं कि नहीं यार मुझे कार्ड नहीं बनवाना, मेरा डाटा कहीं ना कहीं लीक हो जाएगा, तो आपको पुश नहीं किया जाएगा कि आप अपना ये कार्ड बनवाएं। उसके बाद यहां पर हर सिटीजन को जो चाहता है उसको एक हेल्थ अकाउंट उसका बनाया जाएगा और वो अकाउंट बेसिकली उसकी जो हेल्थ हिस्ट्री है उसको मेंटेन करेगा। तो आपको पता होना चाहिए कि ministry of health and family welfare कोशिश कर रहा है पूरा कि एक नेशनल वाइड जो हेल्थ आईडी कार्ड है वो बन जाए, ताकि आदमी कहीं भी मूव करे, आज यहाँ पर है कल वहां पर है, वो हेल्थ जो अपनी हेल्थ का जो एक पूरा उसे हिसाब रखना है या फिर उसके हिसाब से जो उसे दवाइयाँ लेनी है उसको वो एक्सेस कर पाए। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं पीएम ई विद्या स्कीम की। तो ई विद्या, ई ई मतलब इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रॉनिक मतलब इंटरनेट, तो कहीं ना कहीं डिजिटल एजुकेशन पर फोकस करके इस पूरी स्कीम को लॉन्च किया गया है। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की स्कीम है। यहां पर जो बच्चे हैं उनको डिजिटल ऑनलाइन लर्निंग फैसिलिटेट करने के लिए और टीचिंग मटेरियल प्रोवाइड करने के लिए ये पूरी स्कीम लॉन्च करी गई है। यहां पर ना सिर्फ बच्चों को बल्कि टीचर के लिए भी जो टीचिंग मटेरियल है उसको प्रोवाइड किया गया है। ठीक है, यहां पर जो स्टूडेंट हैं वो डिजिटल प्लेटफॉर्म को एक्सेस कर पाएं ताकि उनकी एजुकेशन हैम्पर ना हो जब जब लॉकडाउन लगाया जाए, जब जब स्कूल बंद किए जाएं। आपने देखा होगा कि जब स्कूल बंद हुए थे तो बच्चे तो मस्ती मोड में आ गए थे, उनको लगा कि भाई बल्ले बल्ले स्कूल नहीं जाना, लेकिन उनकी एजुकेशन जो हैम्पर हो रही थी वो पेरेंट्स ही उसका दर्द समझ सकते थे। उनको पता था कि देखो बहुत नुकसान हो रहा है इनका, कहीं ना कहीं जो क्रिटिकल स्टेज है इनकी लर्निंग की, उस टाइम पर कोरोना आया है। तो गवर्नमेंट ने पीएम ई विद्या लॉन्च किया ताकि उस टाइम पर जो बच्चे हैं उनकी एजुकेशन खराब ना हो, उस टाइम पर भी वो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकें। ठीक है, तो यहाँ पर all school student, college student और यूनिवर्सिटी स्टूडेंट, ये तीनों ही इनके टारगेट बेनिफिशियरी हैं। क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे, consider the following, college student, school student and university student, इनमें से किसको सोचकर पीएम ई विद्या स्कीम लॉन्च करी गई है, तो वहां पर आपको पता होना चाहिए। ठीक है, यहां पर जितने भी डिजिटल इनिशिएटिव थे या ऑन एयर एजुकेशन के इनिशिएटिव थे, जैसे हमारे एफएम वगैरह पे आते हैं, उनको इंटीग्रेट किया गया, एक प्लेटफॉर्म के अंदर लेकर आया गया। जैसे दीक्षा था, one nation one digital platform, जहां पर हम पूरा डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहे थे। देन स्वयं प्रभा टीवी चैनल बनाए जाएंगे, हर एक क्लास के लिए एक पूरा चैनल होगा डेडिकेटेड, जहां पर सिर्फ उसी क्लास के जो वीडियोस हैं वो देखने को मिलेंगे आपको। उसके साथ साथ आपका जो एक्सटेंसिव यूज है रेडियो का, कम्युनिटी रेडियो का और सीबीएसई पॉडकास्ट का, शिक्षा वाणी जिसका नाम है, उसको यूज किया जाएगा।
दोस्तों एजुकेशन डिजिटल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, आने वाले टाइम पर ये आपको और ज़्यादा बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा और मुझे पूरा पूरा यकीन भी है कि आपको अगले एक दो साल में इसके ऊपर ऐसे भी देखने को मिलेगा, डिजिटल एजुकेशन बून और बेन इस तरह का, क्योंकि कहीं ना कहीं हम डिजिटल एजुकेशन के नेगेटिव एस्पेक्ट भी देखते हैं, बच्चों की आंखें खराब हो रही हैं, बच्चे मिसयूज कर रहे हैं, ठीक है, पॉर्नोग्राफी के जो इंसिडेंट है वो बढ़ते जा रहे हैं, तो वो सारी बातें कहीं ना कहीं डिजिटल एजुकेशन के अगेंस्ट भी जाएंगी। तो आपको अभी से ये ऐसे प्रिपेयर करना शुरू कर देना है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं पीएम डिवाइन। ये स्कीम कहीं ना कहीं गति शक्ति इनिशिएटिव जो नेशनल लेवल पर लॉन्च किया गया है उसको फोकस करके बनाई गई है और नॉर्थ ईस्ट एरिया को खास इसमें ध्यान में रखा गया है। लगभग 1500 करोड़ का बजट आउटले इसमें दिया गया है और बोला गया है कि जो नॉर्थ ईस्ट एरिया है, नॉर्थ ईस्ट एरिया, वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर को फंड करने के लिए हम ये पूरी स्कीम लॉन्च कर रहे हैं। इस स्कीम को लॉन्च किया जाएगा थ्रू नॉर्थर्न ईस्टर्न काउंसिल। आप जानते होंगे एनईसी को, आप लोगों ने जोनल काउंसिल पढ़ी है? अगर नहीं पढ़ी तो मैं एक डेडिकेटेड लेक्चर लेकर आऊंगा। आप कमेंट करिएगा प्लीज कि अगर आपको जोनल काउंसिल्स के ऊपर लेक्चर चाहिए तो मैं आप लोगों के लिए लेक्चर लेकर आऊंगा, ये मेरा प्रॉमिस है। तो उन्हीं में एक काउंसिल है नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल, लेकिन वो जोनल काउंसिल जो एक्ट है 1956 का उसके थ्रू नहीं बनाई गई है, वो बाद में 1971 में बनाई गई थी। तो यहाँ पर सिक्किम के साथ जो सात स्टेट है नॉर्थ ईस्ट के उनको इंक्लूड करके ये पूरा काउंसिल बना है और इस काउंसिल को जिम्मेदारी दी गई है कि नॉर्थ ईस्ट की डेवलपमेंट के रिगार्डिंग स्टेप्स आप लेंगे। ये सात स्टेट कौन से हैं? अरुणाचल प्रदेश, असम, नागमनी, मिजो एंड मेघालय, ठीक है, और त्रिपुरा। उसके बाद the PM DevINE scheme will fund infrastructure in line with the PM Gati Shakti. तो यहां पर भी कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पर जोर दिया जाएगा और यहां पर जो एक्टिविटीज हैं उनमें यूथ और वुमेन को पूरा इंक्लूड किया जाएगा और उनको ध्यान में रख के स्कीम लॉन्च करी जाएगी। आगे बात करें रैंप प्रोग्राम की। दोस्तों एमएसएमई आपको क्यों इंपॉर्टेंट लगेंगी, अगर आपने पढ़ा होगा इनके बारे में तो मैं आपको बताता हूं कि जो इंडिया का गोल है कि हमें 2024 तक 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनानी है, उसमें कहीं ना कहीं उन्होंने बोला था कि 50% जीडीपी में जो कंट्रीब्यूशन है वो एमएसएमई से आएगी, लघु उद्योग से आएगी, लघु कुटीर उद्योग जो हैं। तो एमएसएमई हमारी जो पूरी इकोनॉमी है इसकी फाउंडेशन है। लगभग 15 करोड़ लोग एम्प्लॉयड हैं इसमें, ये छोटे लोगों को अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है। तो हमारी गवर्नमेंट चाहती है कि एमएसएमई की कोई दिक्कत ना हो और वहां पर जो भी मदद लोगों को चाहिए वो हम प्रोवाइड करें। तो यहाँ पर raising and accelerating MSME performance programme launch किया गया है ताकि जो एमएसएमई है उनको मार्केट एक्सेस मिले, उनके प्रोडक्ट को बायर मिले, एक्सेस टू क्रेडिट, उनको पैसा मिले और इसके साथ साथ जो गवर्नेंस इंस्टीट्यूशन है, परमिशन मिलने वाले कि आप कंपनी खोलना चाहते हो, आप इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन लेना चाहते हो, आपको पानी की सप्लाई लेनी है, ऐसे इशू उनको ना हो, ठीक है। It will also support the ongoing support programme, जितने भी प्रोग्राम इस टाइम पर चल रहे हैं एमएसएमई के रिगार्डिंग उनको भी ये सपोर्ट करेगी। और याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वर्ल्ड बैंक ने एक लोन अप्रूव किया है लगभग 500 US billion dollar, sorry million dollar, जिसको यूज किया जाएगा इन दी रैंप प्रोग्राम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट की मिनिस्ट्री की स्कीम की। तीन स्कीम मेजर है, क्योंकि अगर आप देखें 2021 में जो ministry of women and child development है, इन्होंने अपनी सारी स्कीम्स को इंटीग्रेट कर दिया अंडर थ्री हेड। इन्होंने बोला कि हमारी जितनी भी स्कीम है हम उनको तीन हेड पर लॉन्च करेंगे। पहला हेड रखा मिशन शक्ति। मिशन शक्ति जहां पर स्कीम एंड पॉलिसी होंगी for the empowerment and product protection of women. Women को एम्पावर करना और वुमेन को प्रोटेक्ट करना, उनके रिगार्डिंग स्कीम होंगी। तो यहाँ पर दो हेड मर, दो हेड पर आपको स्कीम देखने को मिलेंगी, एक संबल और एक समर्थ्य। समर्थ्य मतलब उसको कैपेबल बनाना और संबल मतलब कहीं ना कहीं उसकी देखभाल करना और उसको सेल्फ प्रोटेक्टिव बनाना। तो यहाँ पर आएंगे आपकी वन स्टॉप वन सेंटर, महिला पुलिस वॉलंटियर, वुमेन हेल्पलाइन, सुधार, उज्ज्वला, ठीक है। और समर्थ्य में आएंगे आपकी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, ठीक है। तो आपको याद रखने की कौन सी मिनिस्ट्री की स्कीम है, ministry of women and child development, और दो कंपोनेंट हैं, संबल और समर्थ्य। आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि Sambal and Samarthya was recently seen in news, ये कौन सी स्कीम के सब कंपोनेंट है? तो आप बोलेंगे कि मिशन शक्ति के सब कंपोनेंट हैं। देन मिशन वत्सल्य, यहां पर जो स्कीम लॉन्च करी जाएंगी वो कहीं ना कहीं बच्चों के वेलफेयर से रिलेटेड होंगी, चाइल्ड वेलफेयर सर्विसेज, ठीक है। तो यहां पर scheme for child protection service जो है उसको इंक्लूड किया गया है। Last but not the least, mission Poshan 2.0। आप लोगों ने सुना होगा कि पोषण अभियान हमारा पहले भी चल रहा था, उसी को मॉडिफाई करके और उसमें बाकी स्कीम्स को इंटीग्रेट करके हमने एक नई स्कीम बनाई है, मिशन पोषण 2.0। ये एक अम्ब्रेला स्कीम है जहां पर इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम 1970 से चली आ रही है, आंगनवाड़ी सर्विस बहुत पुरानी, Poshan Abhiyan, scheme for adolescent girl जो लड़कियां बालिग हो गई हैं उनके लिए पूरी स्कीम है। देन नेशनल क्रेच स्कीम छोटे बच्चों के लिए, इसको अप्रूव किया गया था बजट 2021-22 में, लेकिन अब इसमें दोबारा से हमें और फंडिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर बच्चों का न्यूट्रिशन, बच्चों की हेल्थ, बच्चों की जो डेवलपमेंट में इंपॉर्टेंट चीज़ें चाहिए होती हैं उन सबको ध्यान में रख के स्कीम के कंपोनेंट डिजाइन किए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल पोषण देना पहले हजार दिनों में, लगभग पहले तीन सालों में, देन न्यूट्रिएंट प्रमोट करना, अनीमिया को होने से बचाना, डायरिया को होने से बचाना और हाइजीन और सैनिटेशन को प्रमोट करना, ठीक है। तो दोस्तों याद रखिए, ये स्कीम आपको अगर बहुत डिटेल में नहीं भी पता है तो भी चलेगा, लेकिन जितनी इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूं इसको भी अगर आप रिमेंबर कर पाते हैं, याद रख पाते हैं, तो आप अपने एग्जाम में कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने में पक्का कैपेबल रहेंगे। प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा, और ऐसे और सिमिलर लेक्चर हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। जब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।